हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं महेश स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार aim with us में। तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए जैसे कि आप लोगों को पता है SSC CGL 2024 का एग्जाम फर्स्ट शिफ्ट का समाप्त हो गया है। तो हमारे पास जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे आ गए हैं, जो आप ही लोगों के द्वारा बताया गया है। अगर आप लोग हमारा व्हाट्सएप नंबर, अगर आप लोग क्वेश्चन सेंड करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर लिख रहा हूँ, लिख लीजिए 80 52, यहाँ पे 15 हो जाएगा और यहाँ पे 23 और क्या हो जाएगा 48। ये व्हाट्सएप नंबर है, आप लोग क्वेश्चन इस पर सेंड कर सकते हैं। तो चलिए आइए हम लोग क्वेश्चन देखते हैं जो आपके एग्जाम में पूछे गए थे। देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था, लिखा गया x plus 1 upon x बराबर 5 दे दिया गया हो तो हमसे x की पावर 5 प्लस 1 अपान x की पावर 5। देखिए यहाँ पे डाटा कुछ भी हो सकता है, इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो जस्ट देखिए अगर आप लोग इसको लिखना चाहेंगे तो इसको क्या लिख सकते हैं। देखिए जैसे अगर इसका फार्मूला क्या होता है तो x square plus 1 upon x square होता है। अगले क्वेश्चन में क्या निकालना पड़ेगा आपका, देखिए यक्स क्यू प्लस 1 अपान हमें क्या निकालना पड़ेगा यक्स क्यू, उसके बाद से माइनस क्या करना रहता है तो x plus 1 upon x, ये आपको क्या करना पड़ता है, घटाना पड़ता है। तो जैसे देखिए, और देखिए थोड़ा तबीयत भी खराब है, मुंह में थोड़ा छाला निकल गया है। अब देखिए जैसे अगर आप लोग x square plus 1 upon अगर यक्स स्क्वायर निकालते हैं तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, देखिए जैसे निकालेंगे तो 5 का स्क्वायर कर देंगे 25, और 25 में से 2 घटा देंगे आपको कितना मिल जाएगा, 25 में से 2 घटा देंगे तो आ जाएगा 23 आ जाएगा। उसी प्रकार यहाँ से आपको क्या निकालना है, देखिए यहाँ से आप लोगों को यक्स क्यू निकालना है, यक्स क्यू और यहाँ पे प्लस 1 अपान क्या निकालना पड़ेगा, यक्स क्यू निकालना पड़ेगा। अब देखिए 5 का क्यू कर देंगे कितना आ जाएगा 125 माइनस 3 होता है, 3k होता है, यानी क्या हो जाएगा हमारा 5 3 15। जैसे घटा देंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, तो ये 110 मिल जाएगा, 110 आ गया। तो बस इसमें आपको क्या करना है, वैल्यू पुट कर देना है। तो कलम मैं चेंज कर देता हूँ, आप लोग अच्छे से समझिए। देखिए यहाँ से हमें वैल्यू पुट करना है तो देखिए x square plus 1 upon x square का मान कितना आ गया है, 23 आ गया है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, देखिए यहाँ पे 23 और गुणे x cube plus 1 upon x cube का मान कितना आ गया है, 110 आ गया है। माइनस क्या कर देंगे, देखिए इसका मान हमें क्या दिया है, 5 दिया है। अब जैसे गुणा करेंगे तो देखिए 0 आ जाएगा और 3 कम में 11 3 33, 11 दूना के 22, अब 22 3 जोड़ देंगे कितना आ जाएगा 25, अब माइनस 5 घटा देंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, ये 25 25 आ जाएगा। देखिए इस सवाल का राइट आंसर तो आ गया। अब देखिए अगर आपके शिफ्ट में ये दे दिया गया है x plus 1 upon x बराबर 5 दे दिया गया है, तो क्या पता हमसे क्या पूछा गया, देखिए x plus 1 upon sorry x की पावर 5 प्लस 1 अपान 5 का मान पूछा गया है। अगर मान लीजिए अगर एक शिफ्ट में ये पूछा गया है, ठीक, आप लोग ऐसे समझिए, तो अगले शिफ्ट में क्या पूछा जा सकता है, अगले शिफ्ट में यहाँ से दूसरा क्वेश्चन क्या बन सकता है, जैसे मान लीजिए 1 x minus 1 upon x बराबर अगर k दे दे तो अगले शिफ्ट में शायद इसकी वैल्यू पूछ ले x की पावर 5 माइनस 1 अपान x की पावर 5 का मान पूछे। तो आप लोग इसका फार्मूला याद रखे रहिए। देखिए क्या होता है, यहाँ पर भी आपको क्या निकालना है, x square 1 अपान एक्स स्क्वायर निकालना है। और अगले क्वेश्चन में क्या निकालना है, देखिए x cube minus 1 upon x cube निकालना है। उसके बाद से माइनस क्या कर देना है, x minus 1 upon x, इसी को क्या कर देना है आपको, घटा देना है। तो ये चीज़ आप लोग याद करके रखे रहिए, आपके एग्जाम में डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए आइए हम लोग तीसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए तीसरा क्वेश्चन यहाँ से आपका क्या बना था, तो देखिए इस पे आप लोग देखिए, अगर आप हमारा सर्कल का वीडियो देखे होंगे, जितने भी रिजल्ट और इंपॉर्टेंट थियरम है मैं सब करवा दिया हूँ। तो एक यहाँ से इस पे क्वेश्चन पूछा गया था, देखिए DCT, DCT मतलब क्या हो जाएगा, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, यानी उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा की लंबाई। इसका फार्मूला क्या होता है, तो सीधे सीधे यहाँ से आपको d square minus यहाँ पे क्या आ जाएगा R1 और माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा R2 का स्क्वायर हो जाएगा। एक इस पे क्वेश्चन पूछा गया था, आप लोग देखिए। और यहाँ से चौथा क्वेश्चन देखिए, देखिए ये तो एग्जाम में नहीं आया था, मैं बता रहा हूँ। देखिए ये वाला पूछा गया था आपके एग्जाम में, TCT मतलब क्या हो जाएगा, ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट हो जाएगा, यानी उभयनिष्ठ अनुस्पर्श रेखा की लंबाई हो जाएगा। तो इसका फार्मूला आप लोग याद रखे रहिए। देखिए इसका फार्मूला क्या होता है, तो डी स्क्वायर माइनस यहाँ पे क्या होता है R1 और ये प्लस क्या होता है R2 का होल स्क्वायर होता है। तो देखिए अगर मान लीजिए पहले शिफ्ट में ये पूछा गया है तो दूसरे शिफ्ट में आपके ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी क्वेश्चन आप लोगों के अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए पांचवा क्वेश्चन यहाँ से क्या बना था, तो देखिए यक्स स्क्वायर माइनस 9 और बटा में क्या दे दिया था आपका यक्स माइनस 3 दे दिया गया था। तो इसका मान तो ये क्या है, देखिए ये यहाँ से आप लोग पढ़े होंगे। देखिए x square minus y square का फार्मूला क्या होता है, होता है हमारा ए माइनस बी और अगले क्वेश्चन में क्या होता है ए प्लस बी होता है। तो जस्ट इसी पे रखना है, तो इसको रखेंगे तो क्या बनेगा, एक क्वेश्चन में x minus 3, अगले क्वेश्चन में क्या आ जाएगा हमारा x plus 3 आ जाएगा। बटा में आपको क्या करना है x minus 3 करना है। देखिए ये x minus 3 से ये माइनस कट जाएगा तो आंसर हमें क्या मिल जाएगा, तो x plus 1 upon ये सॉरी x plus 3 हमारा आंसर आ जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए मैं वही वही क्वेश्चन करवाऊंगा जो आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया है। अगर आप लोग इस क्लास की PDF पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहां पर मैं सेंड कर दूंगा। देखिए छठवां क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया था, तो आप लोग ऐसे समझिए, जैसे मान लीजिए आपका डिस्काउंट परसेंटेज दे दिया गया था, कितना दिया गया था तो 40% मान लीजिए डिस्काउंट, और प्रॉफिट परसेंटेज आपको कितना दे दिया गया था तो 10% का प्रॉफिट परसेंटेज दे दिया गया था, ठीक। हम और आपको देखिए MP बराबर MP मतलब मार्क प्राइस होता है, ये आपको दे दिया गया था, मान लीजिए 550 दे दिया जाए। तो हमसे क्या पूछा गया है, देखिए CP हमसे पूछा गया है। अब देखिए इसका डायरेक्ट रिजल्ट क्या होता है, तो CP अपान MP, इसको आप लोग याद रखे रहिए, फिर आने वाले शिफ्टों में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा ना।
CP अपान MP, यहाँ पे क्या आ जाएगा 100 माइनस D और बटा में यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा 100 प्लस P आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये फार्मूला आप लोगों को पता होगा। तो जस्ट इसमें वैल्यू आप लोग रखिए। देखिए यहाँ पे क्या रखेंगे हम लोग, CP बटा में MP का मान कितना दे दिया गया है, 550 दे दिया गया है। ये किसके इक्वल हो जाएगा, देखिए 100, 40% का डिस्काउंट है, जैसे घटा देंगे कितना आ जाएगा, 60 आ जाएगा। बटा में 100 में अगर 10 जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, 110 आ जाएगा। देखिए ये 0 से ये 0 कट जाएगा और 11 5 कितना आ जाएगा, 55। अब 5 का अगर तिर्यक गुणा करेंगे तो आप लोगों को CP बराबर कितना मिल जाएगा, देखिए CP बराबर 5 6 30 यानी 300। तो इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा, 300 इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि यह भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। आइए अगले क्वेश्चन पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ से ये सातवां क्वेश्चन है। सातवां क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो जैसे मान लीजिए ये हमारा एक सर्कल है, आप लोग अच्छे से समझिएगा। देखिए मान लीजिए सर्कल है और यहाँ पे इसका सेंटर है। अगर मान लीजिए दो जीवा दे दी गई है, दो जीवा, मान लीजिए ये जीवा PQ है, समझिए एक हिंट दे रहा हूँ, ये जीवा PQ है और एक ये जीवा आपकी कितनी दे दी गई है, मान लीजिए ये AB है। चलिए इसको AB ले लीजिए, ठीक। अब देखिए AB यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, देखिए PAB बराबर आपको कितना दे दिया गया है, तो 10 सेंटीमीटर, और PQ बराबर आपको कितना दे दिया गया है, ये 24 सेंटीमीटर दे दिया गया था। और इन दो जीवाओं के बीच का डिस्टेंस मतलब ये आपको कितना दे दिया गया था, 7 सेंटीमीटर दे दिया गया था। तो हमसे मतलब देखिए 2R मतलब व्यास, इसका डायमीटर हमसे पूछा गया था। तो आप लोग अच्छे से समझिए, मैं आपको समझा रहा हूँ। जैसे मान लीजिए ये सेंटर है, यहाँ पे सेंटर O है, ठीक। अब आप लोग जस्ट जैसे यहाँ पे डालेंगे तो ये चीज़ क्या हो जाएगी, ये यहाँ पे देखिए ये जीवा देखिए ये टोटल PQ की लंबाई कितना दे दिया गया, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 24 सेंटीमीटर। तो जैसे देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, ये लंब हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, ये 12, सॉरी दोस्तों देखिए यहाँ पे मान लीजिए आपका क्या दे दिया गया है, यम दे दिया गया है, और यहाँ पे जो कट कर रहा है यन हो जाएगा, तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, सभी को पता है। तो ये 12 सेंटीमीटर, इधर भी 12 सेंटीमीटर, ये कितना आ जाएगा 5 सेंटीमीटर। थोड़ा सा मैं कलम चेंज कर देता हूँ, आप लोग अच्छे से समझिए। देखिए छींक आ रही है, फिर आने वाली है। अब मान लीजिए अगर जस्ट आप लोग यहाँ से इसको, वो थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, आप लोग ऐसे समझिए यहाँ से इसको मिला दिया गया है ना। अब देखिए इसके यम और यन के बीच का डिस्टेंस आपको कितना दे दिया गया था, 7 सेंटीमीटर का दिया गया था, ठीक। अब जस्ट आप लोग सोचिए यहाँ से अगर इसको मिला देंगे, आप लोग समझ जाइएगा, थोड़ा सा फिगर गड़बड़ बन गया है। तो देखिए रेडियस आप लोग हीट एंड ट्रायल आप लोग ऐसे समझिए, देखिए मैं आपको समझा रहा हूँ यहाँ पे ऊपर फिगर बना के, जस्ट थोड़ा सा आप लोगों को क्या करना है, इमेजिन करना है। देखिए यहाँ पे ओ है और यहाँ पे यम है आपका, और यहाँ पे आपका क्या दे दिया गया है, पी दे दिया गया है। देखिए ये 12 सेंटीमीटर है, ठीक। छींक आने वाली, आप लोग 888 पढ़े होंगे। देखिए 5, 12 और ये 13, हीट एंड ट्रायल हम लोग यहाँ पे लगाएंगे। देखिए हीट एंड ट्रायल जैसे लगाएंगे तो ये देखिए हमारा ये 12 है तो ये हमारा 5 हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा हमारा 13 हो जाएगा। जस्ट उसी प्रकार देखिए जैसे यहाँ से अगर आप लोग थोड़ा सा इमेजिन करेंगे, इसको भी देख लीजिए, यहाँ पे मैं तोड़ के दिखा दे रहा हूँ।
थोड़ी सी समस्या है। देखिए यहाँ पे क्या है आपका ए दे दिया गया है और यहाँ पे आपका क्या है एन दे दिया गया है। अब देखिए यहाँ पे ओ है। अब देखिए यहाँ पे ये वाली लेंथ कितना है 5 है, रेडियस हम लोग 13 माने हैं, तो इधर हमारा ON कितना हो जाएगा, ON हमारा कितना आ जाएगा 12 हो जाएगा। क्यों, देखिए यहाँ पे 7 था तो ये वाला लिए थे, तो देखिए OM हमारा ये वाला लेंथ कितना आ गया था 5 आ गया था ना, तो 7 और 5 मिलके ये 12, तो ये टोटल हमारा क्या हो रहा है 12 यूनिट बन रहा है। उम्मीद करता हूँ कि समझ में आ गया होता है, सॉरी समझ में आ गया होगा ना। अब देखिए आपको क्या, देखिए रेडियस हमारे कितने निकल गई है, देखिए रेडियस हमारा निकल गया है 13 सेंटीमीटर, तो हमसे 2r पूछा है तो 13 दूना के कितना आ जाएगा 26 सेंटीमीटर। इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूं कि यह भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए कौन सा नंबर का है, तो ये 7 नंबर का क्वेश्चन है ना, और PDF मैं दूंगा ना तो इस क्वेश्चन को सही कर दूंगा, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए। देखिए 8वां क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया था, थोड़ा सा जुकाम भी हो गया है, कोई बात नहीं है। देखिए 8वां क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया था, तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे आपको दे दिया गया था, देखिए कास स्क्वायर 21 प्लस यहाँ पे आ गया था कास स्क्वायर 69, हमसे इसका मान पूछा गया था। बताइए, मतलब इतना इजी इजी क्वेश्चन पूछा गया है, आप लोगों को कुछ नहीं करना है। देखिए इसमें आप लोग क्या फार्मूला लगा सकते हैं, कुछ नहीं। देखिए जैसे दो एंगल का सम, देखिए यहाँ पे कितना बन रहा है 90 डिग्री हो रहा है ना, या तो आप लोग इसको चेंज करके लगा सकते हैं या सीधे वैल्यू पुट कर दीजिए। देखिए दो एंगल का सम अगर 90 डिग्री हो रहा है तो दोनों को आप लोग वैल्यू में कुछ भी एज्यूम कर सकते हैं जिसका सम 90 डिग्री आ सके। तो सीधे हम लोग 45 लिखेंगे तो 1/√2 होता है, तो स्क्वायर होता है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 1/2 प्लस 1/2, तो डायरेक्ट इसका मान कितना आ जाएगा 1 आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये भी समझ में आ गया होगा। देखिए 9वां क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो जैसे देखिए मान लीजिए ये ए टाइप की वस्तु है, ये बी टाइप की वस्तु है, ठीक। ए पर मान लीजिए इसका दाम कुछ भी हो, यहाँ पे 80 दे दिया गया था और यहाँ पे क्या दिया था चेक कर लेता हूँ, यहाँ पे आपको दे दिया गया था 75 दिया था, यहाँ पे क्या दिया था 75 और यहाँ पे 78। अब इनका हमसे दोनों को मिला दिया जाए तो हमसे इन लोगों का रेशियो पूछा गया था। देखिए यहाँ से जैसे घटा देंगे आपको कितना मिलेगा 2 मिल जाएगा, यहाँ पे कितना मिल जाएगा 3, यानी 2:3। इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा 2:3 आ जाएगा। अब यहाँ से देखिए 10वां क्वेश्चन भी आप लोग अच्छे से समझ लीजिए। देखिए जैसे ये आइसोसेलेस ट्रायंगल दे दिया गया था ना, समबाहु त्रिभुज, इसकी दो साइड देखिए कितना दे दिया गया था, देखिए इसकी दो साइड 16 सेंटीमीटर, इसकी भी 16 सेंटीमीटर, तो तीसरी साइड भी क्या हो जाएगी 16 सेंटीमीटर की हो जाएगी, क्योंकि समबाहु त्रिभुज में क्या होता है तीनों साइड आपस में इक्वल होते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आए होंगे। और एक और मैं आपको बात बता दे रहा हूँ, आप लोग इसको भी देख के जाइए, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं लिख दे रहा हूँ, हो सकता है आने वाले शिफ्टों में पूछ दिया जाए। जैसे मान लीजिए x plus 1 अपान x बराबर अगर k दे दिया जाए, हमसे x square plus 1 अपान x square का मान पूछा जाए तो ये क्या होता है k square minus 1 होता है।
उसी प्रकार x minus 1 अपान x बराबर अगर k दे दिया जाए तो हमसे x square plus 1 upon x square का मान क्या पूछ सकता है, तो यहाँ से आ जाएगा, या ये कटपीट है छोड़िए, के स्क्वायर प्लस क्या आ जाएगा, 2 आ जाएगा। अब और एक देख लीजिए, x plus 1 अपान x बराबर अगर k दे दिया जाए तो x cube plus 1 upon x cube का मान पूछा जाए तो क्या हो जाएगा, के क्यू माइनस क्या आ जाएगा, 3k। अब यहीं पे मान लीजिए अगर x minus 1 अपान x बराबर आपको क्या दे दिया जाए, k दे दिया जाए, आपसे क्या पूछा जाए, x cube minus 1 upon x cube का मान पूछा जाए तो इसको आप लोग क्या लिख सकते हैं, तो देखिए इसको लिख सकते हैं k का क्यू प्लस 3k। तो देखिए आने वाले शिफ्टों में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। और मैं एक और बात बता दूँ, देखिए जैसे परसेंटेज से जो परसेंटेज चैप्टर है इस पे इलेक्शन बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसको मैं शाम को देखिए फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम हो जाए, सेकंड शिफ्ट का और थर्ड शिफ्ट का, तो इन तीनों शिफ्टों को मिला के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं सारे क्वेश्चन का वीडियो आपको शाम को मिलने वाली है ना। तो मैं अच्छे से हर एक टाइप का क्वेश्चन मैं कवर कर दूंगा, तो आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। देखिए परसेंटेज हुआ, जैसे ट्रिग्नोमेट्री के और क्वेश्चन पूछे गए थे, 3 से 4 क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री का, सर्कल से 2 क्वेश्चन आया था, ज्योमेट्री से भी क्वेश्चन पूछा गया है, Mensuration से देखिए जैसे सिलेंडर हुआ यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। तो जितने भी टाइप के तीनों शिफ्ट में बनेंगे तो हम लोग अगली शिफ्ट शाम को एक शिफ्ट आएगी, आल शिफ्ट का निचोड़ ऐसे समझिए, या तीनों शिफ्ट का एनालिसिस, तो उसमें मैं वीडियो में कवर कर दूंगा। तो चलिए तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय राम जी की।